दोस्तो नमस्कार स्वागत आप सभी का घजब समाचार में दोस्तो आपको प्रतीक सहस्पाल पसंद है या फिर दिब्यागरवाल जी हाँ हम आपको बता दें कि इन दोनों के बीच मैं काफी गहमा गहमी आज देखने को मिली है दरसल आज घर के अंदर हुए नोमिनेशन टास्क यानि कि यहां घरवालों को एक मौका दिया गया था कि वो अपने आपको नोमिनेशन से सेफ कर सकें लेकिन इस टास्क को यहां बिग बॉस को रद करना पड़ा क्योंके घरवाले जो है पाचवे राउंड में कुछ ऐसे काम करते हुए नजर आए थे यानि कि यहां इस टास्क को रद करना पड़ा और इसके बाद यहां प्रतीक सहिजपाल और दिब्यागरवाल आपस में बढ़ते हुए नजर आए दरसल यहां प्रतीक सहिजपाल दिब्यागरवाल से कहते हुए नजर आए कि तुझ मैं लोगों को यूज़ करने की जो काविज़त है वो तेरे से जादा अच्छी और किसी मैं भी नहीं है जी है वो यहां कह रहे थे कि तुने आज मूस का यूज़ किया है वो बेसक मेरी दोशती लेकिन आज तुने उसे वादा लिया और तुने उसे यूज़ किया जिस पर यहां दिब्यागरवाल अपना काउंटर अटेक देती है और वो कहती है कि ना मैंने मूस को यूज़ कि इसमें यहां मूस भी नॉमिनेशन से सेफ होना चाहती थी और मैं भी नॉमिनेशन से सेफ होना चाहती थी दोनों ने एक अपने अपने फायदे के लिए यह ऐलाइंस बनाया था ना कि मैंने मूस का यूज किया है इस पर वो यहां यह भी कह रही है कि मैंने ना तेरा भी कभी यूज किया है जब एस और इसमें तू मेरा भाई था जब मैंने तेरे लिए भी करा था और तूने मेरे लिए भी करा था मैं डिनाइड नहीं कर रही हूं कि तूने मेरे लिए कुछ नहीं किया था तो इस तरीके से यहां प्रतिक सहजपाल कहते हो न चला रहे हैं कि मुझे जी हां तो दोश्टो इस तरीकी का है ये वाकिया, दोश्तो इसमें आपको कौन सही और कौन गलत लग रहा है आप अब हमें कमेंट वॉक्स में कमेंट करके अपनी राइड ज़रूर दे साथ अगर आपको वीडियो पसंद माया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना तो बिलकुल भी न भूलें